हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज है ना मैं टर्फल बनाने जा रही हूँ, तो मैं सोची क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, क्योंकि हर वीडियो में क्या रहता है कि मैं टर्फल बना के रखती हूँ, आप लोगों को खाली बता देती हूँ। तो इसलिए मैं इस वीडियो में टर्फल की रेसिपी आपके सामने ही बनाऊँगी और पूरा ही जो भी मैं बना रही हूँ। और जो आप ये व्हिप क्रीम देख रहे हैं ये डेढ़ सौ ग्राम है और जो ये कंपाउंड आप देख रहे हैं ये तीन सौ ग्राम है, क्योंकि ये हाफ़ के जी का पूरा पैकेट था तो एक पैकेट है ना 125 ग्राम है। तो ये मैं टोटल वेट करी हूँ और ये टोटल पूरा 300 ग्राम है। तो आप है ना टू वन का रेशो लेंगे तो परफेक्ट है गर्मी के लिए। अगर आप ठंडी में बनाएँगे ना तो यही रेशो आपको दूसरा लेना पड़ेगा। जैसे कि आपको है ना 300 ग्राम डार्क कंपाउंड लेना पड़ेगा तो उसके अंदर 200 ग्राम व्हिप क्रीम डालना रहेगा, क्योंकि ठंडी में ना ये जल्दी मेल्ट नहीं होता है और गर्मी में ना ये जल्दी मेल्ट होता है। तो इसके लिए दोनों टाइम के रेशो अलग अलग रहेंगे। और यहाँ पे है ना मैं चूल्हे पे रख दी हूँ और इसको है ना चालू करी हूँ चूल्हा, और स्लो पे ही है। तो आप अगर कर रहे हैं तो आप थोड़ा फास्ट स्लो करके कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप पूरे टाइम स्लो ही किए रहें, लेकिन मेरा मानना है कि आप स्लो पे करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट है। थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम जाएगा तो चलेगा, लेकिन अगर आप फास्ट कर देंगे और आप ध्यान नहीं देंगे तो आपका ये चॉकलेट जल जाएगा ना, तो टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा आपका, है ना वो चॉकलेट फेंकने में ही जाएगा। तो आप ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करेंगे, मेरे ख्याल से स्लो पे ही करेंगे। और यहाँ पे है ना आपको पूरा ही मेल्ट करना है, मैं आगे आपको बताऊंगी कि किस स्टेज तक आपको लाना है। तो मैं सोची कि आप लोगों के साथ शेयर कर दूं और इसी चक्कर में वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, लेकिन अगर आप लोग सीखने के लिए आए हैं तो ज़रूर पूरी वीडियो वॉच करेंगे। और यहाँ पे मैं चूल्हे से इसलिए हटा ली हूँ कि अगर इसका टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा ना और मैं नहीं हटाऊँगी ना तो ये ख़राब हो जाता है। और आप लोग सोचेंगे कि ख़राब कैसा होता है, तो ये होता है पूरा डो के शेप में हो जाएगा। तो आप लोग है ना चूल्हे से थोड़ा हटा लिया करें अगर आपको ऐसा लगे कि ज़्यादा गर्म हो रहा है, और फिर आप रख दें। और यहाँ पर है ना मेरा परफेक्ट गनाश रेडी है और मैं इसको नीचे उतार दी हूँ। और आप लोगों को ना ऐसे ही करना है, जब ये गनाश बन जाए, पूरा चॉकलेट मेल्ट हो जाए, फिर इसके बाद है ना मैं इसको फ्रिज में रख दी थी। मैं गनाश भी यही रेशो से बनाती हूँ। और यहाँ पे तो हम टर्फल बना रहे हैं तो इसके लिए इसको फ्रिज में रखना पड़ेगा। और यहाँ पे है ना मैं है ना बेक करने के लिए रखी थी अपना स्पॉन्ज और ये रेडी है। और आपको है ना टूथपिक डाल के चेक करना है, और जैसे ही आपका टूथपिक क्लीन आए आपको उसी टाइम पे अपना चूल्हा बंद करके इसको बाहर निकालना है। नहीं तो अगर आप यहाँ पे सोचेंगे कि अरे थोड़े टाइम के लिए और रख देते हैं तो क्या होगा ना, हार्ड हो जाएगा, साइड में भी हार्ड हो जाएगा, नीचे भी होगा और टॉप वाला भी हार्ड होगा। तो आप ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जैसे ही आपका स्पॉन्ज लगे कि टूथपिक क्लीन आ रहा है वैसे ही आप रिमूव करेंगे। और ये ठंडा हो गया था उसके बाद मैं डीमोल्ड करी हूँ। और एक साइड में ना थोड़ा सा ऊंचा था जहाँ पे आप देख रहे हैं मैं कटिंग कर दी हूँ। वैसे आप है ना पूरे टॉप का हल्का सा लेयर निकाल लेंगे ना तो बेस्ट रहेगा, लेकिन इसमें मैं नहीं निकाली हूँ। तो आप लोग निकालेंगे तो बेस्ट रहेगा, लेकिन मैं नहीं निकाली हूँ तो मैं ये नहीं बोलूँगी कि ये पार्ट बेस्ट है।
और मैं यहाँ पे है ना इसमें तीन लेयर करी हूँ। तो आप लोग आराम से ना छुरी से कट कर लें। अगर आपको छुरी से नहीं जमता है तो आप साइड में हल्का हल्का सा कट लगा लें, उसके बाद है ना आप धागे से कटिंग कर लें। आप डायरेक्ट धागा बिना कट किए भी लगाएँगे तो भी हो जाएगा, लेकिन बेस्ट पार्ट ये है कि आप धागे से करने से पहले छुरी से कट लगाएँ। बहुत सारे लोगों को आप देखेंगे कि वो डायरेक्ट ही कटिंग करते हैं, लेकिन मेरा मानना परफेक्ट वही है कि आप छुरी से कट लगा लें। और यहाँ पे आप ये जो देख रहे हैं, ये गनाश है। और ये गनाश टू वन का नहीं है, ये वन वन का रेशो है। और यहाँ पे जो टर्फल मैं फ्रिज में रखी थी गनाश बनाकर टर्फल बनने के लिए, ये वही है। और आप यकीन करें कि ये जब स्टेप आप करेंगे ना तो आपका टर्फल और भी बेस्ट होगा। और आपको है ना काम करने में इजी रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जब भी टर्फल बनाएँगे तो ये स्टेप ज़रूर फॉलो करें। और अगर बाय चांस आप अगर ये स्टेप फॉलो नहीं करते हैं तो भी आपका टर्फल परफेक्ट है। मैं ये नहीं बोलूँगी कि वो सही नहीं है, लेकिन ये बेस्ट पार्ट है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ज़रूर ट्राई करेंगे और इसका रिजल्ट है ना उससे बेस्ट रहता है। और उसके बाद है ना यहाँ पे है ना ये जो आप देख रहे हैं ना स्पीड नहीं बढ़ाई हूँ, वो इसलिए कि जब स्पीड बढ़ा रही थी ना तो ये काफ़ी रनिंग दिख रहा था, तो मैं सोची कि आप लोग कंफ्यूज ना हो जाएं, तो यहाँ पे मैं बिल्कुल भी स्पीड नहीं बढ़ाई हूँ, इतना ही थिक आपको चाहिए। जब भी गनाश बनाएं तो ये बात का ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा थिक रहेगा तो आपसे पाइपिंग होगा ही नहीं। और नीचे ना मैं गीला कपड़ा करके रखी हूँ, इसके ऊपर बोर्ड रखी हूँ और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं गनाश लगाई हूँ। और ये तीनों मेरे लेयर हैं, तो बीच वाला जो लेयर था मैं यहाँ पे रखी हूँ और टॉप वाला बीच में रखी हूँ और नीचे वाला ऊपर रखी हूँ। तो आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं, या अगर आपको ऐसा नहीं करना है तो खाली एक लेयर जो नीचे रहता है ना टिन में वो ऊपर रख दें, उससे क्या रहेगा ना आपका प्लेन सरफेस मिलेगा। और यहाँ पे ना मैं थोड़ा सा शुगर सिरप से सोकिंग करी हूँ और ये जो गनाश बनाई थी ये डाली हूँ। इससे क्या रहता है ना कि हम जब अपना प्लेट नाइफ़ अपने इसके ऊपर घुमाते हैं ना तो क्रम्स निकलते नहीं हैं। आप जब भी टर्फल बनाए होंगे तो आपको ये बात का पता होगा कि जब हम पाइपिंग करते हैं गनाश सॉरी टर्फल डालते हैं तो उसके बाद है ना हम प्लेट नाइफ़ नहीं घुमा सकते हैं। तो यहाँ पे है ना आप आराम से कर सकते हो, क्योंकि है ना यहाँ पे ऑलरेडी हम गनाश डाल के है ना सारे क्रम छुपा दिए हैं। और यहाँ पे तो मुझे ऐसा प्लेट नाइफ घुमाना नहीं था, लेकिन आपको हम बताने के हिसाब से कर रहे हैं कि अगर आप है ना ये वाला स्टेप नहीं फॉलो करेंगे गनाश वाला, तो आप ऐसा घुमाएंगे ना तो आपका है ना वो चॉकलेट उखड़ता है। तो इसलिए मैं बता रही हूँ कि आप लोग अगर करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट देगा। और यहाँ पे मैं सारे ही लेयर में ये गनाश डाली हूँ और इससे cake का भी टेस्ट अच्छा रहेगा और आपको काम करने में भी आसानी होगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मेरे ये छोटे छोटे टिप और ट्रिक्स फॉलो करके आप भी बेहतरीन cake बनाएं। और आप लोग अगर सोच रहे हैं कि मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप शुरू से बना बताऊं तो मैं बहुत सारे वीडियो में शेयर कर चुकी हूं और एक वीडियो में हर रोज़ वही सेम प्रोसेस करूंगी ना तो बहुत लंबी वीडियो बनती है और इतना लंबा कोई वीडियो देखता नहीं है।
तो इसके लिए मैं एक एक चीज़ इसमें डालूँगी। मैं सोची हूँ कि खाली मैं cake नहीं बनाऊँगी, कभी व्हिप क्रीम कर दूँगी, कभी गनाश बना दी जैसे कि आज की वीडियो में, और कभी मैं बैटर बना के दिखा दूँगी तो ये ज़्यादा बेस्ट रहेगा क्योंकि जो नए लोग मेरे से जुड़ेंगे, वो मेरे कहाँ इतने प्रीवियस वीडियो देखते बैठेंगे। तो यहाँ पे टॉप पे भी मैं डाल दी हूँ और ये साइड में भी डाली हूँ। और आप लोग अगर बीच में नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं ये लेयरिंग वगैरह में। लेकिन आप लोग है ना जब भी टर्फल बनाएँ तो ये बात का ध्यान रखें कि टॉप पे तो ज़रूर क्रम कोट कर दें इसे, क्योंकि हमें है ना जब फिनिशिंग लास्ट में करते हैं ना तो यहीं पे हमें दिक्कत आती है, क्योंकि है ना जब हम ये स्टेप नहीं किए रहते हैं ना तो जो गनाश हम टर्फल लगाते हैं ना ऊपर और फाइनल फिनिशिंग करते हैं और यहाँ पे क्रम कोट हुआ नहीं रहता है तो हमें ना फाइनल फिनिशिंग में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। और यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, मैं आप लोगों से सच बोलूँगी, क्योंकि जितना ये टर्फल आप देख रहे हैं ना, ये मेरा टर्फल ख़त्म हो गया था, इतना ही मेरे पास टर्फल बचा था। और अगर अच्छे से बचा होता ना तो मैं इसको अच्छे से ही फिनिशिंग करती, लेकिन मेरे पास ख़त्म हो गया था तो मैं बोली इतना लंबा प्रोसेस कौन करे, इसीलिए वापस है ना मैं सिंपल गनाश बनाई हूँ, जैसा नॉर्मल लेयरिंग वगैरह में मैं डालती हूँ, फिर इसको मैं कवर करी हूँ। लेकिन अगर मेरे पास बचा रहता तो ज़्यादा बेस्ट था, लेकिन कोई बात नहीं। और इस पूरे cake में मेरा हाफ़ के जी चॉकलेट चले गया था, 300 ग्राम तो आप लोग खुद देखें सामने से ही कि मैं टर्फल बनाई थी, और बाकी 100 ग्राम का मैं जो इसके अंदर गनाश यूज़ करी हूँ वो डाली हूँ, और उसके बाद जो 100 ग्राम और था वो है ना मैं पूरा टॉप पर डाल दी थी। इतना थोड़ा सा जो इसमें चॉकलेट लगाई हूँ आप देख रहे होंगे कि इसमें भी फिनिशिंग आ रही है, ऐसा नहीं है। अगर मैं अच्छे से लगाई होती तो आराम से फिनिशिंग हो जाता। और मैं बार बार करके आप लोगों को यही एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ, आप लोगों को अगर टर्फल बनाना थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है cake तो आप लोग ज़रूर बनाएं। उसमें क्या रहता है, थोड़ा टिप ट्रिक्स यूज करेंगे ना तो यकीन करें कोई दिक्कत नहीं आती है। और अगर बाई चांस आप है ना टर्फल रखे फ्रिज में और उसके बाद वो काफ़ी टाइट हो गया तो भी आप चम्मच से उसको स्मच करके उसको हल्का सॉफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा भी रहता है। अगर यही टर्फल मैं ना व्हिप करने के बाद भी फ्रिज में डालती ना तो ये और हार्ड रहता है, लेकिन व्हिप करने के बाद मैं फ्रिज में नहीं डाली। अगर आप लोग कभी ऐसा रहे कि फ्रिज में डाल दिए हैं तो आप लोग निकाल के वापस से व्हिप कर लें या चम्मच से कर लें तो वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। और यहाँ पे है ना मैं फ्रिज में रखी थी थोड़े टाइम के लिए, उसके बाद ये निकाल कर लेकर आई हूँ, क्योंकि जब मैं इसको फ्रिज में रखी हूँ उसके बाद गनाश बनाई हूँ तो मैं सोचूँ उतने टाइम तक का फ्रिज में सेट हो जाए, और सेट होने के बाद मैं लेकर आई हूँ। और आप लोगों को यही दिखा रही हूँ कि देखिए कि क्रीम नहीं, जब मैं प्लेट नाइफ घुमा रही हूँ ना तो बेस नहीं उखड़ रहा है। आप टर्फल बनाएंगे ना तो आपका बेस ही उखड़ेगा, और वो उखड़ इसलिए नहीं रहा है कि इसके ऊपर है ना टोटल मैं गनाश ना क्रम कोट करी हूँ। और यहाँ पे मैं छान कर डाल रही हूँ और आप लोग देख रहे होंगे कि ये गनाश ब्लैक कलर का है और नीचे वाला ब्लैक नहीं है, कॉफ़ी कलर है। वो इसलिए क्योंकि मैं उसको व्हिप कर दी थी, अगर व्हिप नहीं करी होती तो उसका भी कलर यही रहता। और उसके बाद है ना मैं प्लेट नाइफ से उसको घुमा दी हूँ, आराम से स्लो स्लो करेंगे बहुत ईजिली हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है।
तो आप लोग कब ट्राई कर रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताना। अगर आप लोग मेरी वीडियो देखकर cake बनाते हैं तो प्लीज़ एक कमेंट कर सकते हैं मुझे खुश करने के लिए, क्योंकि मुझे भी लगता है कि अगर मैं वीडियो डाल रही हूँ, कोई मेरी वीडियो देख के सीख रहा है तो मेरे लिए काफ़ी खुशी की बात होगी। और यहाँ पे है ना मैं सोयल वाली डिज़ाइन बना दी हूँ, फिर मुझे लगा ना कि ये अच्छा नहीं लग रहा है और नीचे का भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि नीचे कॉफ़ी कलर दिख रहा था और ये जो ड्रिपिंग था ब्लैक था, फिर मैं इसको हटा दी हूँ। और यहाँ पे है ना इसमें जो फिनिशिंग देने के हिसाब से मुझे समझ ही में नहीं आ रहा था कि अब क्या करूँ, अब क्या करूँ, काफ़ी टाइम चले गया है, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोगों के साथ भी सेम सिचुएशन होगा। तो आप लोग भी जब आप परफेक्ट रहें, अपने दिल को सुकून मिले कि हाँ मेरा cake अब परफेक्ट है, तब तक आप अपना cake बनाएं। और cake बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, शुरू शुरू में थोड़ी प्रॉब्लम होगी क्योंकि क्रीम हैंडल नहीं होता है, बनाने में दिक्कत होती है, हाथ उतने स्पीड से नहीं चलता है, फिनिशिंग उतने अच्छे से नहीं होती है। आप यकीन करें कि जब हम है ना स्पॉन्ज रखते हैं, उसके ऊपर भी क्रीम डालते हैं और प्लेट नाइफ से जब फैलाते हैं ना, वही स्टेप आपसे फर्स्ट टाइम अच्छे से नहीं होगा, वो ऐसा लगेगा कि बहुत अजीब सा हम कर रहे हैं, मतलब फैलेगा ही नहीं ऐसा लगेगा। तो आप सोच सकते हैं कि शुरू की बात अलग होती है, पर धीरे धीरे हमें सब आ जाता है। और यहाँ पे मैं अपने cake की फिनिशिंग दे रही हूँ। पहले मैं सोची कि साइड का प्लेन रखती हूँ तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, तो मैं इसको खूब अच्छे से प्लेन करी हूँ, स्मूथ स्मूथ करी हूँ। आप लोग देख रहे होंगे कि काफ़ी स्मूथ है, ऐसा नहीं है कि अच्छा नहीं है। फिर मैं बोली नहीं थोड़ा टेक्सचर देती हूँ, और मुझे कोई माइंड में डिज़ाइन था ही नहीं कि मैं क्या बनाऊँ, तो बनाते गई सोचते गई। ऐसा मैं बहुत बार करती हूँ कि हमेशा ही नहीं रहता है कि हम वीडियो निकालें, देखें, बनाएं, बहुत टाइम चले जाता है इसमें। और इसमें है ना खाली यही एक चीज़ मुझे करना था कि ट्रफल बनाना था और चॉकलेट की गार्निशिंग करनी थी। ये सामने से आया था डिमांड कि आप ये दो चीज़ कर देना cake में और बाकी आप cake कैसा बनाएं मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं सोची एक्सपेरिमेंट कर ही लेते हैं। तो यहाँ पर है ना मैं, और ये भी उनको नहीं था कि फिनिशिंग अच्छी चाहिए, लुक अच्छा चाहिए, सेलिब्रेशन है, ऐसा कुछ भी नहीं था। वो खाने के हिसाब से बना रहे थे, तो सारे एक्सपेरिमेंट मैं इसी पे ही करी हूँ। और यहाँ पे है ना साइड में है ना जो आप देख रहे हैं ना उठा उठा है ऊपर, उसके बाद में फिनिशिंग इसी के लिए नहीं दी। मैं बोली ला सोची कि यहाँ पे ना गोल्डन कर देती हूँ, क्योंकि बहुत सारे cake में मैं सबके देखती हूँ, मैं खुद भी अपने एक दो cake में करी हूँ। तो मैं बोली ला इसमें भी कर देती हूँ, ब्लैक और गोल्डन ज़्यादा लुक अच्छा आएगा। तो आप लोग भी है ना कभी ट्राई करना, काफ़ी अच्छा लुक आता है। और यहाँ पर है ना मैं साइड में कर दी हूँ। और cake बनाते के साथ है ना आपको ये बात का भी ध्यान रखना है कि आप है ना बोर्ड अच्छा क्लीन करें। जब तक आप बोर्ड अच्छा क्लीन नहीं करेंगे cake का ना लुक नहीं आता है। और यहाँ पे जो मेरा बचा था बाकी ड्रिपिंग, वो है ना मैं उंगली की मदद से ये डिज़ाइन दे दी हूँ। आप बहुत सारे cake में ये डिज़ाइन देखे होंगे और बहुत ही अच्छा लुक आता है। अगर आप ये कर देना उसके बाद कुछ ना भी करें तो भी cake बहुत अच्छा लगता है। ओनली चॉकलेट की गार्निशिंग कर दें। मैंने भी अपने cake में वही करी हूँ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करी हूँ, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मेरे पास ट्रफल नहीं बचा था। थोड़ा सा चॉकलेट है ना मेरा पाइपिंग बैग में डाला, वो फ्रीजर में रखा था।
तो उसको मैं निकाल कर लाई, मैं बोली लाओ एक दो फ्लावर जो ऊपर बने बना देती हूँ। तो ये जो आप देख रहे हैं ये गोल्डन ड्रिपर है और ये आजकल ट्रेंड में है। तो मैं सोची कि लाओ मैं भी करके देखती हूँ होता है कि नहीं होता है। तो मैं है ना गोल्डन डस्ट से नहीं करी, मैं बोली जो ये ड्रिपर है इसी से कर लेती हूँ। तो इससे तो भाई मैं बोलूँगी सक्सेस नहीं है। और आप लोगों को भी बता दूँ कि अगर आपके पास ड्रिपर है तो आप ये वाली डिज़ाइन बिल्कुल भी नहीं ट्राई करेंगे, क्योंकि है ना इसमें एक ही फ्लावर नहीं अच्छे से बना है। और आप लोग देख रहे होंगे कि मैं उसको कैंची की हेल्प से हटाई हूँ, क्योंकि नोक पे है ना चॉकलेट का टुकड़ा आ गया था। तो अगर आप टर्फल बना रहे हैं तो एक बार छान लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा अगर आपको पाइपिंग करना है, नहीं तो फिर वो काफ़ी दिक्कत देता है। और ये चॉकलेट की गार्निशिंग भी मैं बनाई थी, लेकिन वो रिकॉर्ड नहीं करी, इसलिए नहीं रिकॉर्ड करी क्योंकि काफ़ी लंबी वीडियो बन जाती है तो मुझे खुद को भी अच्छा नहीं लगता। लेकिन मैं क्या ही करूँ, मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं सारी चीज़ें नहीं बताती हूँ तो मेरी वीडियो अधूरी है, और लोग अगर आके मेरी वीडियो से देखेंगे तो क्या ही सीखेंगे, उनको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसीलिए मैं ये डिसाइड करी हूँ कि हर एक वीडियो में ना अपने कभी व्हिप क्रीम व्हिप करूँगी या कभी बेटर बना के डालूँगी या कभी गनाश डालूँगी, क्योंकि जो भी मेरी वीडियो कंटिन्यू देखेंगे तो तीन चार दिन के बाद उनको एक बार वो ज़रूर मिलेगा। और यहाँ पे है ना जो मैं फ्रिज में रखी थी वो निकाल कर लेकर आई हूँ और इसके है ना जगह जगह पे एक डॉट दे दी हूँ। और आप लोग देख रहे होंगे कि कितना परफेक्ट है, एकदम अच्छा है, सारे फ्लावर ना परफेक्ट बन रहे हैं। और ये नीचे भी थोड़ा सा मैं गार्निशिंग लगा दी हूँ। और ये है मेरे cake का फाइनल लुक। और आप लोगों से मैं सॉरी बोलूँगी क्योंकि रात को दो बजे मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, लेकिन फिर भी कुत्तों की आवाज़ आ रही है, तो मैं क्या ही कर सकती हूँ। दिन में है ना गाड़ियों की आवाज़ इतनी रहती है, वहाँ पर दिक्कत रहती है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।